हेलो दोस्तों, welcome back to my channel EarthMom dehradun। मैं हूं ज्योति और वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल में। सो, मैं बहुत मुश्किल से अपनी हंसी ना कंट्रोल करके आई हूँ। इससे पहले वाली वीडियो में आपने मुझे जितना इमोशनल देखा था ना, अभी मुझे उतनी ज़्यादा हंसी आ रही है क्योंकि चीज़ ही कुछ ऐसी हुई है कि आप लोगों को भी मैं बताऊंगी ना तो आप लोग भी हैरान परेशान हो जाओगे कि ये लोग आखिर करना क्या चाहते हैं। ये हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं या फिर हमारे मज़े ले रहे हैं या फिर इन चीज, सब चीज़ों के पीछे आखिर है कौन। शांति भंग करने का किसी भी तरीके से कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा है, किसी भी तरीके से हो, लेकिन चर्चे बंद नहीं होने चाहिए, चर्चे होते रहने चाहिए। और कल की Sachin की एक्टिविटी के बाद आप में से बहुत लोगों को मिनट भी नहीं लगा ये सब जानने में कि वापस से कहीं ना कहीं ये लोग टॉकिंग टर्म्स में भी आए हैं। जैसे कि Manisha ने अपनी स्टोरी में भी बोला कि एक बार सॉरी, बार बार सॉरी कैसे एक्सेप्ट करता है कोई इंसान, है ना। तो कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से वो भी डिस्टर्ब नजर आ रही है। लेकिन इसी बीच मैंने आप लोगों को कल एक यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगाया था ना, मैं एक बार फिर से वो लगाऊंगी आप लोगों के लिए, क्योंकि लेटेस्ट जो चीज हुई है ना, शायद आप लोग सोच भी नहीं सकते कि क्या चीज हो रही है। अब अगर इन सब चीजों में ये प्लानिंग के तहत चीजें हो रही हैं, अपनी लाइफ में ये चीजें खुद कराई जा रही हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव गुडी गुडी बन के चीजें दिखा दी हैं कि मैंने तो कुछ नेगेटिव अब बोलना ही नहीं है, मैंने तो कुछ नेगेटिव अब कहना ही नहीं है, ना मुझे अपना कोई पक्ष रखना है। मतलब किसी की इज्जत पे इतना बड़ा दाग लग गया एक तरीके से ना बोल के उन्होंने इस चीज को एक्सेप्ट कर लिया और अब डंके की चोट पे एक्सेप्ट कर लिया ना। That means कि कुछ फर्दर बहुत लॉन्ग प्लानिंग हो रही है, जिस प्लानिंग की वजह से अब जो है यहाँ पे Sachin जी, उनका भी आज कोई व्लॉग नहीं आया। उन्होंने कोई अलविदा से रिलेटेड अपना एक कम्युनिटी भी शेयर किया था, बहुत लोगों ने वो कम्युनिटी देखी है। अनफॉर्चुनेटली मेरे पास उसका स्क्रीनशॉट नहीं आया, लेकिन बहुत लोगों ने वो कम्युनिटी देखी है। हमें बहुत ज्यादा कंसर्न भी हुआ। लेकिन इसी बीच ना एक बहुत अजीबोगरीब सी खबर है, जो खबर आप लोगों को बताना बहुत जरूरी है। अब वो खबर ये है कि कल आप लोगों को जो मैंने यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट दिखाया था ना कि चालीस रुपए का सुपर चैट बकायदा ये बोल के किया गया था, एम नाम का आईडी था और उस पर बकायदा लिखा हुआ था कि मैं कभी भी स्यू कर सकता हूं। जिसके बाद अधिकतर लोगों का जो शक था वो सीधा सीधा Sachin की तरफ गया कि जगत दीदी की लाइफ में जाके बकायदा सुपर चैट पे ब्लू हाईलाइट करके कुछ सेकंड के लिए वो चीज वहां पे रखना और उसके बाद जगत दीदी का लाइव छोड़ के चले जाना। हालांकि उसके बाद मोनिका जी ने भी उस चीज से बोला कि नहीं, ये वो नहीं है, आ, ये जो है हम उस चीज का पता लगा रहे हैं। लेकिन अब एक और चीज हो गई, और उस चीज को देख के मुझे नहीं पता, आप लोग हंसना चाहोगे तो प्लीज हंस भी लेना, और अगर टेंशन लेना चाहोगे तो क्या बोलूं, टेंशन मत लेना। लेकिन आप देखो, कल इसी लाइव चैट में तेरह मिनट समथिंग कुछ सेकंड के बाद ये लिखा था कि मैं कभी भी कुछ भी कर सकता हूं, और आज मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे फिर से स्क्रीनशॉट भेजा और आज ये जो चीज़ है ये चेंज होके लिखी जा रही है कि मैं अब स्यूज जो साइड है वो नहीं करूंगा। कल लिखा था कि मैं कभी भी कर सकता हूं और आज लिखा है कि मैं नहीं करूंगा। मतलब क्या अब कैंसिल, मरना कैंसिल। कल रात तक मैं मरने को तैयार था लेकिन आज मेरा मरना कैंसिल हो गया। कौन कर रहा है ये सब चीजें, कौन खेल रहा है इस तरीके से? ये मरना जीना ये क्या एक खेल करने का कोई प्लेग्राउंड है? इस चीज को लेके खेल रहे हो पूरी रात। कल चार चार बजे तक, पांच पांच बजे तक ऑडियंस यहाँ पे सोई नहीं है, सोई नहीं है। एक पल के लिए हम यही मान रहे थे कि चलो कोई फेक होगा जो ये सब चीजें कर रहा होगा, लेकिन क्या अब आप लोगों को लगता है कि ये कोई फेक हो सकता है कि या फिर ये चीजें पर्पसली नहीं की जा रही हैं? क्या सच में ये कोई फेक हो सकता है कि पहले कल इन्होंने ये ऐलान किया, जब पूरी रातों रात इस बात की हू हल्ला मच गया, सुबह तक भी पूरा हू हल्ला मच गया, और अब उसको चेंज करके लिख दिया जाता है कि मैं अब नहीं करूंगा। क्यों? दीदी जी के प्लान क्या कामयाब हो गए? जगत दीदी जो करना चाहती थी क्या वो प्लान कामयाब हो गए? सामने वाले को या तो ब्लैकमेलर घोषित करना, क्योंकि सब कुछ मजे लेने के बाद एक रिलेशनशिप में इक्वली पार्टिसिपेट करने के बाद इन्होंने उस रिलेशनशिप को ब्लैकमेलिंग का नाम दे दिया था। एग्जैक्टली, उस रिलेशनशिप में डेढ़ साल तक खूब मौज करने के बाद, एक एक मिनट, एक एक मोमेंट एंजॉय करने के बाद इन्होंने सीधा बोल दिया था कि मेरे को तो ब्लैकमेलिंग के आधार पे कोई जो है मजबूरी में मेरे से प्यार करवा रहा था। चैट हम सब ने देखी थी, चैट भी कोई जान भी ब्लैकमेल करके बोल रहा था कि अगर मुझे जान नहीं बोला तो मैं ये कर दूंगा। हाँ, पच्चीस हजार रुपए जो सगाई की अंगूठी अपनी खुद की निकाल के पच्चीस हजार रुपए लिए थे अंगूठी खरीद के पहनने के लिए, वो भी ब्लैकमेल करके सामने वाले ने बोला था कि मैं तुम्हें पैसे दे रहा हूं, लो तुम अंगूठी निकालो और मेरी अंगूठी पहनो। वो भी सामने वाले ने बोला था। एक मिनट में किसी के प्यार को इन्होंने ब्लैकमेलर घोषित कर दिया और सिर्फ ये दिखाने की कोशिश करी कि मैं जो अभी तक टॉकिंग टर्म्स में थी, रीजन बिहाइंड कि मैं सामने वाले से ब्लैकमेल हो रही थी। सामने वाले से मैं 35-40 साल की महिला जो इतनी ज्यादा बोल्ड आयरन लेडी बनती है, मैं ब्लैकमेल हो रही थी और मैं डेढ़ साल से ब्लैकमेल हो रही थी।
<laughs> और आज फिर से वही हिस्ट्री को रिपीट करने के लिए एक और प्लान यहाँ पे बना दिया, फिर से उस हिस्ट्री को रिपीट करने के लिए। लाइव में मुस्कुराते हुए आई हैं, लाइव में हंसते हंसते एंड भी करके गई हैं। एक तरफ पे ये बोला जा रहा है कि वो डिप्रेशन का इतना ज्यादा डिप्रेशन में है कि उनके सेशन चल रहे हैं, उनके थेरेपी के सेशन चल रहे हैं, वो पड़े पड़े गिरे गिरे बेहोश हो जा रही हैं, जहां जा रही हैं वहीं पे गिर जा रही हैं। जिस समय पे ये एक्सपोज किया था ना Sachin ने, जिस समय पे बकायदा वो चैट आई थी, हम तब मानते कि सामने वाला बंदा डीप डिप्रेशन में है अगर वो सोशल मीडिया से थोड़े दिन के लिए गायब हो जाता। उस चैट के एक्सपोज होने के बाद भी दीदी जी के बकायदा दो से तीन नॉर्मल व्लॉग आए हैं, बेबी का कंटेंट उनका आया है। वो तब डिप्रेशन में नहीं गई जिस वक्त पे उनकी चैट वायरल हो गई थी, क्योंकि सबसे बड़ा पीक डिप्रेशन का टाइम तो वही था। उस समय पे बकायदा व्लॉग पोस्ट हुए हैं। चेहरे में ना आंखें सूजी थी, ना मुंह सूजा था, ना कुछ भी सूजा था। लेकिन जब पीक वाला टाइम थोड़ा सा नॉर्मलाइज हो गया, उसके बाद मोटी मोटी आंखें लेके एक सिंपैथी कार्ड कमबैक के लिए प्ले किया गया और एक ही दिन में वो सिंपैथी कार्ड इतना नॉर्मल हो गया। डिप्रेशन में गया हुआ इंसान कैसा दिखता है, कैसा बोलता है, कैसा रहता है, शायद ये उन लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा जिनके घर में डिप्रेशन के लोग होंगे, जो लोग डिप्रेशन की दवाइयां खाते होंगे, उनको पता होगा कि डिप्रेशन किस चीज का नाम है, है ना। लेकिन इन दीदी जी को डिप्रेशन हुआ तो कब हुआ, ये रोई तो कब रोई, जब इनकी सगाई टूटने का ये ऐलान करने आई। जब अपनी सगाई टूटने का ऐलान करने आई, इनको तब इमोशनल बैकग्राउंड अपना सेट करना था। ये तब रोती भी नहीं आई, ये तब आंखें सुजाती भी नहीं आई जिस वक्त पे इनकी चैट जो है वो रिवील हो गई थी, ठीक है। उसके बाद कल की लाइफ इतनी हैप्पी लाइफ, मतलब क्या यहां से ये मैसेज करके करवा के क्या साबित करना चाहते हो? या तो Manisha को ट्रॉमेटाइज करना चाहते हो, उसको डिप्रेशन में डालना चाहते हो कि देख अभी भी, क्योंकि जब हम लोग यहां पे बैठ के ये गलतफहमी पाल के बैठ सकते हैं कि ये करने वाला सिर्फ Sachin हो सकता है, हम लोग जब ये चीजें पाल सकते हैं कि ये उसी ने करी होगी, तो Manisha क्यों नहीं सोचेगी? Manisha तो सोचेगी ना, क्योंकि डेढ़ साल से इन दोनों ने किया क्या है, उसको बेवकूफ बनाया है, उसके मासूम दिल के साथ खेला है, और अगर वो भी हमारी तरह देखेगी तो वो भी यही सोचेगी कि ये तो वही होगा। तो यहां से अगेन Manisha को डिप्रेशन में डालने की तैयारियां हो रही हैं। वो ऑलरेडी अपने हस्बैंड की हरकतों की वजह से परेशान है, ऑलरेडी अपने घर के माहौल की वजह से परेशान है, और इस तरीके की एक्टिविटी सोशल मीडिया पे करके उसको और परेशान किया जा रहा है। कल ये आता है कि मैं कभी भी कर सकता हूं, और आज ये बदल जाता है कि अब मैं नहीं करूंगा।
अब मैं नहीं करूंगा। क्या इंडिकेशन और क्या मैसेज डायरेक्टली इनडायरेक्टली Manisha तक देना चाहते हो कि अब वापस से तेरा पति मेरी मुट्ठी में आ गया है, वापस से मेरी मुट्ठी में आ गया, देख वापस से मैंने रील से गायब कर दिया है तुम्हारे हस्बैंड को, वापस से मैंने तुम लोगों को व्लॉगिंग से गायब कर दिया है, वापस से मेरा जोर चलने लगा है, ना रील में ना तो रील में Manisha, ना तो व्लॉग में Manisha के साथ। देखो वापस से मैंने बैठे बैठे वापस से अपनी छड़ी घुमा ली है। मैंने बोला था ना, मैंने बोला था ना कि अगर पति चुराना होता तो कब का चुरा लेती, कब का चुरा लेती मैं पति, लेकिन नहीं चुराया ना, वो तो रेडी था, वो तो तैयार था, मैं नहीं गई ना। इतना ज्यादा ईगो पे ले लिया है चीज को, इतना ज्यादा ईगो पे, <clears throat> इतना ज्यादा ईगो पे। इन्हीं का स्टेटमेंट तेरे पति में है क्या भैया, क्या है उसके पति में? बख्श दो उसके पति को, कुछ नहीं है उसके पति में, हार्ड बोर्ड का नॉर्मल आदमी है वो, जैसे बाकी होते हैं। उसके पति को छोड़ दो, कहीं किसी और को ढूंढ लो, लेकिन उसके पति को छोड़ दो, बख्श दो उसके पति को। उसके पति में कुछ भी नहीं है। आपकी बात की उसके पति में सच में कुछ नहीं है, लेकिन उसके पति को छोड़ दो और उस मासूम 24 साल की लड़की को छोड़ दो। उसको इतना टॉर्चर, इतना डिप्रेशन डायरेक्टली इनडायरेक्टली मत दो, मत दो उसको इतना ज्यादा डिप्रेशन कि वो वहां बैठी हुई यही सोचती रहे कि ये खेल क्या चल रहा है मेरे साथ। जैसे ही उनकी लाइफ थोड़ी सी ट्रैक में आती है, उनकी लाइफ को डिस्टर्ब करने के लिए वापस से ग्रहण लगाने के लिए आ जाती है। ठीक है, अभी परसों तक चीजें ठीक थी, लेकिन उसके बाद कल ही कल में चीजें इतनी बिगड़ गई, सिर्फ कल ही कल में चीजें इतनी बिगड़ गई। आप खुद देखिए, कल ही कल में चीजें इतनी ज्यादा बिगड़ गई कि मजाक बना के रख दिया है। चार बजे तक ऑडियंस जाग रही है, हम यहाँ पे टेंशन में हो रहे हैं और यहाँ पे आज वो चेंज कर दिया है। अब ये फेक नहीं हो सकता, ये फेक नहीं हो सकता कि मैं ये बोलूं कि ये, ये जा रहा होगा, डेफिनेटली ये औरों के पास भी जा रहा होगा इंसान। कल इसकी आईडी पे एम लिखा था और आज इस पे फोटो लगा हुआ है, आज इस पे फोटो चिपका हुआ है, फोटो भी चेंज कर दिया और वहां पे लिख भी दिया कि अब मैं स्यू नहीं करूंगा। तो देख रहे हो आप कितना तगड़ा गेम प्लान किया जा रहा है। मुझे नहीं पता इस गेम प्लान के पीछे कितने लोगों का हाथ है या क्या चीज है, लेकिन इस चीज से जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली टारगेट हो रही है ना, वो सिर्फ और सिर्फ Manisha टारगेट हो रही है। ये सिर्फ उसको नीचा दिखाने के लिए किया जा रहा है। ये मुस्कुरा के वीडियो बनाना सिर्फ उसको नीचा दिखाने के लिए, तेरे चेहरे की मुस्कान तो मैंने छीन ली, अब देख मैं तुझे मुस्कुरा के दिखाऊंगी। एक 24 साल की लड़की से इतना कंपटीशन, इतना कंपटीशन, उससे इतनी जलन, उससे इतनी जेलसी, उसका इंस्टाग्राम हैंडल बर्दाश्त नहीं हुआ, उसके रील पे व्यूज बर्दाश्त नहीं हुए, उसके पति के साथ उसका बनाया हुआ वीडियो बर्दाश्त नहीं हुआ, उसके पति को उसको व्लॉग में देखना बर्दाश्त नहीं हुआ। एक 24 साल की लड़की के साथ कंपटीशन, जिसको ये खुद अपने मुंह से बेटी बेटी बेटा बेटी बोलती थी।
उस लड़की से इस हद तक कंपटीशन, ब्लैकमेलिंग का इन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक कार्ड प्ले करा था। कोई किसी को प्यार में ब्लैकमेल नहीं करता है, ठीक है, कोई ब्लैकमेल नहीं करता है। वैसे तो ये झांसी की रानी बनती है ना, ये कैसे ब्लैकमेल हो गई, कैसे ब्लैकमेल हो गई है? इन्होंने कुछ भी चीज ब्लैकमेलिंग में, इन्होंने कोई भी चीज ब्लैकमेलिंग में नहीं करी, इन्होंने सब चीजें कंसेंट में करी है। इनका हर चीज में इक्वली कंसेंट था। वो चैट इस बात का प्रूव है, वो चैट इस बात का प्रूव है कि इनका हर चीज में कंसेंट था। ये नन्ही काकी छोटी सी मासूम बच्ची नहीं थी, हर चीज में इनकी इक्वल भागीदारी थी। और कल जानबूझ के ये चैट डालने का मतलब है कि देखो मैं फिर से दिखाऊंगी कि देखो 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 फिर से मुझे मरने मारने की धमकी करके इंसान ब्लैकमेल कर रहा है। सोच सुना तो ये भी था कि मरने को तो ये भी तैयार हो रखी थी, एक दो बार तो इन्होंने भी अटेम्प्ट करे थे, तो अपने वाले भी हाईलाइट करने थे ना कि आप भी सेम ब्लैकमेलिंग सामने वाले को करती होंगी, आप भी सेम चीजों से ब्लैकमेल उन्हें करती थी। अगर ऐसा करेगा तो देख मैं पंद्रह दिन में शादी कर लूंगी, ऐसा करेगा देख मैं कल के कल शादी करूंगी, कम्युनिटी डिलीट नहीं करी तो मैं ये कर दूंगी, Manisha को नहीं रोका तो मैं वो कर दूंगी, जान मैं ये कर दूंगी, जान मैं वो कर दूंगी। खुलेआम चैट में ब्लैकमेल तो ये भी कर रही हैं, लेकिन समझ में नहीं आया कि वो कौन सा ब्लैकमेलिंग कर रहा है। चैट में तो हमें ये इमोशनली ब्लैकमेल करती हुई नजर आई और वापस से ब्लैकमेलिंग का कार्ड खेलता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पे। सो मैंने सोचा ये छोटी सी अपडेट मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूं, क्योंकि ये सब चीजें आप लोगों को भी पता होनी जरूरी, क्योंकि इनके रिलेशनशिप का और इनका जो ये गंदा गेम प्लान है ना, मुझे इस पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। और ये चीजें सोशल मीडिया पे एक्टिव भी रहनी चाहिए और हाईलाइट भी रहनी चाहिए। ये सोचनी थी कि मैं पॉजिटिव नोट पे पॉजिटिव पॉजिटिव बोल के इस मुद्दे को बंद करा दूंगी और बैक कैमरा में अपना गेम चालू रखूंगी, क्योंकि ये हमेशा से इनका पैटर्न है कि सोशल मीडिया पे ये बहुत इनोसेंट बनती हैं, लेकिन बैक कैमरा ये बहुत तगड़ा गेम प्लान करती हैं, बहुत गंदे लेवल का। तो इन्होंने यही सोचा कि यहां से शांति मिल जाएगी और पीछे कुछ भी होता रहेगा, ऑडियंस को, सामने वालों को कभी कुछ पता ही नहीं चलेगा। इसीलिए ये चीजें एक्टिव रहनी जरूरी है। Manisha के व्लॉग आने जरूरी हैं, Manisha की एक एक एक्टिविटी हमें देखनी है, हमें उसको लाइव भी देखना है और उसकी व्लॉगिंग बंद नहीं होनी चाहिए, उसके व्लॉग्स आते रहने चाहिए। हमें भी तो पता चले कि और क्या-क्या चीजें करने से वापस से रोका जा रहा है Manisha के साथ। नहीं दिखे दो दिन से व्लॉग में Manisha के साथ, लगता है वो एक रील दिल चीर गई दीदी जी का, वो एक रील। कौन सी रील थी वो? जो शादी वाले दिन Manisha और Sachin की शूट हुई थी, उनके साथ के क्रिएटर फ्रेंड्स ने मिलके वो रील शूट करवाई थी। उस रील से लगता है निशाना बिल्कुल ठीक लगा है, क्योंकि ये हर गाने पे अपना कॉपीराइट तो हमेशा से समझती ही है, है ना। और साथ में दोनों को देख के कहीं ना कहीं ये फिर से जेलसी हो गई होगी, मतलब यहाँ से निशाना Sachin जी ने मारा, वहां पे वो निशाना बिल्कुल सही निशाने पे लग गया कि अच्छा फिर से रील बनाने लग गए, अभी रोकती हूं दोबारा से, अभी के अभी दोनों को स्टॉप करती हूँ, वापस से नहीं दिखना एक फ्रेम के अंदर, दोनों वापस से एक फ्रेम के अंदर दिख मत जाना वरना मैं शादी कर लूंगी। धन्य हो देवी, धन्य हो। मतलब कहाँ से इतना दिमाग कोई लेके आता है किसी की घर गृहस्थी को खराब करने के लिए, कहाँ से कोई इतना दिमाग लेके आता है। लेकिन क्या बोलें, जब अपना सिक्का खोटा हो तो हम दूसरे को आखिर बोलें तो बोलें क्या। जिस दिन Sachin को अकल आ गई ना, या उसको इतना भी एहसास हो गया कि वो लेडी आपको रत्ती भर प्यार नहीं करती। और एक बहुत प्यारी बात बोली जाती है कि प्यार हमेशा उससे करो जो आपसे प्यार करता हो, वही आपके प्यार की कद्र करता है। उससे कभी मत करो जिससे आप प्यार करते हो, है ना। तो जिस इंसान के लिए आप अपनी जिंदगी दाव पे लगाने के लिए, अपनी पत्नी की खुशी, अपने परिवार की खुशी दाव पे लगाने के लिए बैठे हो ना, वो औरत रत्ती भर आपको प्यार नहीं करती। कन्वीनियंट का रिश्ता था जो कि अच्छे से भरपूर फायदा उठाया गया। आपने अपनी लॉयल्टी प्रूव करी उनके लिए, ठीक है, लेकिन उन्होंने कभी भी ये एक्सेप्ट तक नहीं किया। तो यहां से आपने देख लिया कि उसने कभी आपको प्यार किया ही नहीं था। और इससे ज्यादा प्रूफ क्या चाहिए, और इससे ज्यादा प्रूफ कुछ नहीं चाहिए। फिलहाल बोलते हैं ना कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, सही में इनकी बुद्धि सेंटर में आनी बहुत जरूरी है। इनको चीजें क्लियर दिखानी बहुत जरूरी है कि आप चीजें साफ नहीं देख पा रहे हो। ये प्यार का जो पर्दा आपकी आंखों के आगे पड़ा हुआ है ना, ये सिर्फ सच में पर्दा है, रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं है। ये भ्रम है, ये सिर्फ भ्रम है, उसका प्यार सिर्फ भ्रम है। ये प्यार सच्चा प्यार नहीं है। और जो सच्चा प्यार सामने है वो है साक्षात आपकी अपनी खुद की वाइफ, जिसमें कोई कमी नहीं है, किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है, उसकी तुलना में तो कुछ भी कमी नहीं है, वो तो कुछ भी नहीं है उनके आगे ना, उसकी जैसी कभी वो बन सकती है, Manisha की जैसी वो कभी भी नहीं बन सकती है। तो Please अपनी आंखें खोलो, दिल से गहराई से चीजों को सोचो समझो। आप बहुत इंटेलिजेंट हो। एक शिक्षक बहुत इंटेलिजेंट होता है क्योंकि वो आने वाली जनरेशन को शिक्षा देता है, एजुकेशन डिलीवर करता है वो जनरेशन को। वो बहुत बुद्धिमान होता है। अपनी उस बुद्धिमत्ता को जगाओ, अपनी उस बुद्धिमत्ता को जगाओ, अपनी आंखें खोलो कि क्या आपके लिए सही है, क्या आपके लिए गलत है, कौन आपका भला चाहता है और कौन आपको सिर्फ और सिर्फ भ्रमित कर रहा है। मैं अपनी हर वीडियो में देखिए अपनी तरफ से इन्हें फुल उपदेश देती रहूंगी। कभी किसी दिन कोई लाइन तो इनको जाके सटीक लगेगी, और जिस दिन वो लाइन इनको सटीक लग गई ना, इनका बिगड़ा हुआ बैलेंस इनके घर का बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा।
इसी के साथ ये वीडियो मैं एंड करती हूँ। I hope कि आप लोगों को पसंद आया होगा guys. Thank you so much इतने सारा प्यार और सपोर्ट के लिए, और थैंक यू सो मच कि आप लोग इतना प्यार Manisha को भी दे रहे हो और इनके रिलेशनशिप को बचाने की कोशिश कर रहे हो। और इंस्टाग्राम पे जो भी लोग ये इन्फॉर्मेशन मुझे जल्दी से जल्दी देते हैं, आप लोगों को भी thank you so much guys, lots of love. Thanks for watching EarthMom dehradun.